करन कुंद्रा ने सिद्धा शुकला की फोटो शेर करते हुए लिखा शौकिंग कल रात ही तो हम दोनों फोन पर बात कर रहे थे हम दोनों ही इंडस्ट्री में कितना अच्छा कर रहे हैं इस पर बात हो रही थी यकीन नहीं हो रहा दोस्ट तुम बहुत जल्दी चले गए तुम मुझे हमेशा याद आओगे हमेशा हसते रहना बहुत दुखी हूँ बता दे कि जानकारी के मुताबिस सिद्धा शुकला के पोश्टमॉटम की विडियोग्राफी होगी बॉलिबूड एक्टर सिद्धा शुकला का 40 की उम्र में हार्ड अटेक के चलते मिधन हो गया है मुंबई के एक ऊपर अस्पताल में उन्हें मिर्त गोशित किया गया रात में सोने से पहले सिद्धार ने कुछ दवाईया ली थी जिसके बाद वे सुवय उठी नहीं सके एक्टर करन कुंद्रा सीरियल ये रिस्ता क्या कहलाता है में नजर आ रहे है सिद्धार शुकला के निधन से करन कुंद्रा काफी शौक्ड है उन्होंने बताया कि एक रात पहले ही उनकी सिद्धार शुकला संग फोन पर बात हुई थी करन कुंद्रा ने शेर की पोस्ट करन कुंद्रा ने सिद्धार शुकला की फोटो शेर करते हुई लिखा शौकिंग कल रात ही तो हम दोनों फोन पर बात कर रहे थे हम दोनों ही इंडस्ट्री में कितना अच्छा कर रहे हैं इस पर बात हो रही थी याकिन नहीं हो रहा दोस्त तुम बहुत जल्दी चले गए तुम मुझे हमेशा याद आओगे हमेशा हसते रहना बहुत दुखी हूँ बता दे की जानकारी के मुताबे सिदार शुकला के पोस्ट माटम की वीडियोग्राफी होगी साम 6 बजे तक उनका पोस्ट माटम पूरा हो सकता है पुलिस के सोर्स ने बताया की रात 3 से 3 बच के 30 मिनट के करीब सिदार शुकला की तव्यत थोड़ी खराब हुई थी उन्हें बेचेनी और सीने में दर्द हो रहा था उन्होंने अपनी मा को इसके बारे में बताया सिदार शुकला की मा ने उन्हें पानी पिलाया और उन्हें सुलाया हाला कि सुबह सिदार शुकला उठे ही नहीं बिग बॉस सस्थ 13 के होस्ट और एक्टर सलमान खान ने सिद्धार्थ की निधन पर दुख वेक्ट किया है सलमान खान ने ट्वीट कर लिखा तुम बहुत जल्दी चले गए सिद्धार्थ तुमें हमेशा याद करेंगे परिवार के परती सम्देदना करन कुंद्रा ने सिद्धार्थ शुकला की फोटो शेर करते हुए लिखा शौकिंग कल रात ही तो हम दोनों फोन पर बात कर रहे थे हम दोनों ही इंडस्ट्री में कितना अच्छा कर रहे हैं इस पर बात हो रही थी यकिन नहीं हो रहा दोस्ट तुम बहुत जल्दी चले गए तुम मुझे हमेशा याद आओगे हमेशा हसते रहना बहुत दुखी हूँ बता दे कि जानकारी के मुताबिस सिद्धार शुकला के पोस्ट मॉटम की विडियोग्राफी होगी बॉलिवूड एक्टर सिद्धार शुकला का चालिस की उम्र में हार्ड अटेक के चलते निधन हो गया है मुंबई के एक ऊपर अस्पताल में उन्हें मिर्त गोशीत किया गया रात में सोने से पहले सिद्धार ने कुछ दवाईयां ली थी जिसके बाद वे सुबह उठी नहीं सके